हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने Channel में। 28 दिसंबर से AKTU की जो परीक्षाएं और सेमेस्टर की वो आयोजित की जा रही हैं। स्टूडेंट्स के लाख प्रयत्न करने के बाद भी परीक्षाएं ऑफलाइन मोड में ही आयोजित की जा रही है। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है कि 28 दिसंबर से शुरू होगी टर्म एंड परीक्षाएं। एक लाख दस हज़ार स्टूडेंट जो हैं इस बार ऑड सेमेस्टर परीक्षाओं में बैठ रहे हैं। परीक्षाएं थर्ड ईयर और फाइनल ईयर की आयोजित की जा रही हैं। उसके बाद फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की परीक्षाएं फरवरी में आयोजित की जाएंगी। तो पूरी न्यूज़ जानते हैं। इसी को देखते हुए जो AKTU के VC उन्होंने एक समीक्षा बैठक भी की हुई है। Doctor APJ Abdul Kalam technical university के vice chancellor professor Vineet Kansal ने 28 दिसंबर को शुरू होने वाली टर्म एंड एग्ज़ाम की तैयारियों की समीक्षा की। समीक्षा बैठक में VC कंसल ने व्यवस्थित तरीके से परीक्षाएं आयोजित के निर्देश दिए। इस बार परीक्षाओं में 122 सेंटर बनाए गए हैं और एक लाख दस हज़ार विद्यार्थी जो इस परीक्षा में बैठ रहे हैं। केवल थर्ड ईयर और फाइनल ईयर के ये विद्यार्थी हैं। AKTU लखनऊ के मीडिया इंचार्ज आशीष मिश्र ने बताया कि परीक्षा केंद्रों के कोऑर्डिनेटर्स को आदेश दिया गया है कि छात्रों को परीक्षा केंद्र में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना आए। उन्होंने कहा है कि परीक्षा निरीक्षकों और संबंधित संस्थानों के निदेशकों से कहा गया है कि परीक्षा से जुड़ी सारी तैयारियां जल्द से जल्द पूरी कर लें। केंद्र व्यवस्थापकों ने सुनिश्चित किया कि छात्रों को परीक्षा केंद्र में किसी प्रकार की असुविधा नहीं होगी। परीक्षा नियंत्रक जी ने क्या बोला है, जो अनुराग त्रिपाठी जी, उन्होंने बोला है कि कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा। इस संबंध में सभी संबंधित संस्थानों को निर्देश दे दिए गए। थर्मल चेकिंग, सैनिटाइजर और मास्क आदि सारी चीज़ें जो है वो पालन की जाएगी। तो ओमिक्रॉन के केस जो है वो बढ़ रहे हैं, तो पूरी सुरक्षा के साथ मास्क सैनिटाइजेशन के साथ ही आप लोग अपने सेंटर पर जाइएगा और एग्जामिनेशन दिएगा जाएगा। तो all the best all the AKTU student. This is the latest update regarding offline examination. For more update keep watching, subscribe the channel, press bell icon. Thank you very much.